hello ji, Asalam-o-Alikum and welcome back to my channel. क्या हाल चाल है आप सब लोगों का? जब आपको ये व्लॉग मिलेगा तो होगा जी पहला रोज़ा, इसलिए आपको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। वैसे ये व्लॉग रमज़ान से पहले का है। तो जी आज मैं उठ गई थी थोड़ी एक्स्ट्रा सुबह, मतलब उठ गई, मतलब वॉक करने के लिए उठ गई थी, क्योंकि रजब भी उठ गया था और फिर रजब तो भी सोने नहीं देता, वो कहता है कि मुझे बाहर जाना है। तो मैंने सोचा चलो आज ना जल्दी तो हम वॉक कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं लगाती हूँ अपना हैंड फ्री, क्योंकि इससे वॉक करना ज़्यादा ईजी हो जाता है। आप कुछ भी सुन सकते हो, आपने सॉन्ग सुनना है आप सॉन्ग सुनो, आपने कोई कलाम सुनना है आप वो सुनो, अगर आपको लेक्चर्स भी सुनने हैं ना तो आप वो भी सुन लेते हो। आजकल मुझे लेक्चर सुनने में ज़्यादा मज़ा आता है। वो लेक्चर किसी भी टाइप का भी हो सकता है, आपकी स्टडी से रिलेटेड हो सकता है, रिलीजियस हो सकता है, मोटिवेशनल हो सकता है, कोई भी हो सकता है। जब आप इस तरीके से वॉक करते हो ना तो जितना आपने टाइम सोचा हुआ होता है उससे भी ज़्यादा आपका दिल करता है कि वॉक कर लो। फिर मैंने बनाई थी यहाँ पे अपने लिए जिंजर टी, मैंने अदरक ली और फिर उसको थोड़ा सा बॉयल किया था। जब ये थोड़ी देर के लिए बॉयल हो जाता है तो एंड में मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी पत्ती। खैर यहाँ पे मैंने ना इलायची भी ऐड करी थी। तो पत्ती ना बहुत ज़्यादा <laughs> बॉयल नहीं करना होता, बस ये हल्का से इसका कलर है, चूल्हा आप बंद कर दो, वरना चाय आपकी जो है ना वो कड़वी हो जाएगी। खैर फिर मैंने इसको बाहर धूप में आके इंजॉय किया, क्योंकि धूप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप में से किस किस को धूप इंजॉय करना पसंद है ज़रूर बताना, गर्मी आने वाली है फिर करना धूप इंजॉय। खैर यहाँ पे मैं अपना नाश्ता भी लेकर आ गई थी और आज तो मैंने ले ली थी रात वाली सालन। भाई मज़ा आता है, अपनी मतलब लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। और हमेशा मैं बोलती हूँ कि हमारा एक और खूबसूरत सा दिन आ गया, वो इसलिए क्योंकि भाई बंदा खुद अच्छे मूड से उठता है तो फिर पूरा दिन ही अच्छा जाता है। जब बंदा ये सोच के उठता है कि हाय उठना है, ये करना है, वो करना है, तो फिर दिन कहाँ अच्छा जाएगा। खैर आज मुझे थोड़ी सी गार्डनिंग करनी थी। मेरी एक क्यारी वाले जो बीज थे वो अच्छे तरीके से उग आए थे, बाकी जो थे वो तो भाई ख़राब ही हो गए थे। तो मैंने वहाँ से प्लांट निकाल निकाल के बाकी जगहों पर भी लगा दिए। तो यहाँ पे मैंने प्लांट लगा दिया था। वैसे इस प्लांट का नाम मुझे नहीं पता, इसका आप लोग बता सकते हो। इसके ऊपर येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं। जब मैंने थोड़े बहुत काम किए तो मैं थक गई। फिर मुझे याद आया कि जी मेरे भैया ने मेरे लिए भेजी थी नूडल्स। ये ना लास्ट व्लॉग में मैंने आपको चीज़ें सारी दिखाई नहीं थी, बस इतना दिखाया था कि अम्मी कुछ चीज़ें लेकर आई थी। सो ये है जी मैगी वाली पीडास गिरिल, पता नहीं कौन सी नूडल है। खैर ये ना मुझे दराज पे काफ़ी नज़र आ रही थी, पर इसकी पैकिंग से मैं कुछ इतना अट्रैक्ट नहीं हो रही थी कि मैं इसको ख़रीद लूँ। खैर ये आ गई थी तो फिर तो मज़ा ही आ गया था। और इसका जो स्केल था ना, स्पाइस स्केल, वो इतना प्यारा एस्थेटिक से लग रहा था। खैर इसमें से निकला था फोल्डेबल फॉक, मसाला और दो किस्म के सॉसेज। अच्छा ये जो ब्लैक वाला सॉस होता है ना, ये एबीसी नूडल के अंदर भी होता है और उसी की मुझे क्रेविंग हो रही थी, तो मैं तो बड़ी खुश हो गई।
कप नूडल्स हैं तो सबसे पहले पानी ऐड करेंगे, फिर टाइम का वेट करेंगे। और अब जी हमें क्या करना है, ये जो इसके अंदर पानी बच गया ना, इसे यहाँ से निकाल देना है, ड्रेन कर देंगे हम लोग। दूसरी साइड से इसका निशान बना हुआ था, जहाँ से हम इसको थोड़ा सा ओपन करेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ ये साइड से, यहाँ से इसको हमने ओपन करता है और पानी निकाल देना है। अगर आपको थोड़ी सूपी नूडल्स चाहिए तो आप पानी को रख सकते हो। मैंने ना इसको पूरा पूरा ना ड्राई कर लिया था। अब बारी आती है मसाला ऐड करने की। मसाला मैं टेस्ट करना अपना फ़र्ज़ समझती हूँ, तो पहले मैंने टेस्ट कर लिया था और इतना कोई स्पाइसी मुझे बहुत ज़्यादा वाला नहीं लग रहा था। इसका जो सॉस था ना, ये रेड वाला, ये भी मेरे हाथ पे लग गया था, लेकिन ये भी इतना स्पाइसी नहीं लग रहा था। ये जो ब्लैक वाला होता है, ये थोड़ा थोड़ा सा ना स्वीट स्वीट सा इसका टेस्ट होता है। सो इन सारी चीज़ों को मिलाने के बाद मुझे लगा कि ये नूडल्स बहुत स्पाइसी नहीं होने वाले, पर ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी थे, लेकिन बहुत ज़्यादा मज़े के थे। जिन लोगों को स्पाइसी चीज़ें पसंद है ना भाई, ये तो ज़रूर ट्राई करना। ये बुलडाग टाइप वाली नूडल्स की तरह तो बिल्कुल नहीं थे, इनका टेस्ट चेंज था, मैगी वाला था, बट बहुत ज़्यादा स्पाइसी थे, इसलिए मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। काफ़ी जो इंटरनेट पे मैं व्यूज़ देखती हूँ ना, मतलब रिव्यूज़ नूडल्स के, तो वो इस टाइप के होते हैं कि अच्छी थी या बुरी थी। भाई टेस्ट तो बताओ कि किस टाइप का था। तो इसका टेस्ट मैं आपको बता देती हूँ कि मैगी वाला जैसा मसाला होता है वैसा था और बहुत ज़्यादा स्पाइसी था। एक राउंड खाने का लगाने के बाद फिर मैं गार्डन में आ गई थी और आज मैंने यहाँ पर डाले हैं सीड्स। ये ना बेल के सीड्स हैं, उसका नाम तो मुझे नहीं पता, पर्पल कलर के फ्लावर आएंगे जो कि मेरे कज़न ने दिए थे। अब आपने मेरे इन बीजों के लिए दुआ बहुत सारी कर लेनी है। खैर अब्बास आया था और वो लाया था ये रस्क, बोला कि ये खाती हो या नहीं खाती, मैंने कहा लो मैं खा लेती हूँ। तो फिर मैंने सोचा इसका रिव्यू करते हैं, क्योंकि मैं ना <laughs> ये जो चीज़ें होती है ना मुझे बहुत कम पसंद आती है। सो इस पैक में से निकले थे दो रस और इनको देखकर ही मैं डिसअपॉइंट हो गई थी। फिर मैंने कहा चलो ट्राई कर ही लेते हैं, लेकिन इनका टेस्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लगा, लेकिन ना थोड़े से थिक ज़्यादा होने चाहिए थे और जो केक की स्पॉन्ज था ना इनका ज़्यादा था, मुझे अच्छा नहीं लगता इस टाइप का। खैर यहाँ पे हो जाती है एक और प्यारी प्यारी सी सुबह और हम अपनी चाय के साथ उसका वेलकम करते हैं। फिर मैंने बनाई थी रोटियाँ, पहले सबके लिए बनाई, फिर अपने लिए बनाई। और अपनी जो रोटी मैं बनाती हूँ वो थोड़ी क्रिस्पी वाली बनाती हूँ। भाई कुछ लोगों को सॉफ्ट पसंद होते हैं, मुझे पराठे हो या रोटी भी मुझे तो क्रिस्पी अच्छी लगती है। भाई क्रिस्पी का ना एक अलग ही <laughs> मज़ा होता है। खैर आप लोगों में से रोटियां कौन कौन बनाता है ज़रा हाज़िरी लगवाओ कमेंट्स में। खैर हम लोगों ने अपना खाना खाया और रजब लगा हुआ है अपना खाना खाने में। बाकी जो अम्मी के गार्डन के प्लांट्स हैं ना वो रजब के चाचे मामे और अम्मियाँ चाचियाँ खा गई हैं। बाकी अभी यही एक बचा हुआ है, इसको रजब लगा हुआ है खाने में। जब से इसने ना इस सख्त वाले पौधे खाने शुरू किए, अभी इसे सॉफ्ट वाला घास अच्छा ही नहीं लगता, पता नहीं इसका हम लोग क्या करें। तो आज ही हमने फैसला किया कि इसको हम ढक देते हैं। और ये रही रजब की मम्मा, इसके साथ बैठे रहो तो इसको ऐसे कैद होने में भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इधर इधर थोड़ा चले जाओ तो बहुत चीखने लग जाता है। अब्बास और जैन को मैंने बताया था भी एक नूडल तो मैंने खा ली, तो इसने बोला कि दूसरी वाली ना हम लोग साथ में ट्राई करेंगे। तो ये थी जी फ्यूजॉन नूडल्स। अगेन मैं बता दूं ये भैया ने भिजवाई थी, मैंने खुद जाके नहीं खरीदी थी। सो इसके रिव्यू इंटरनेट पे तो बहुत ज़्यादा भयानक किस्म के थे। खैर मैंने कहा चलो मैं भी रिव्यू कर ही देती हूँ। तो इसमें से इतना बड़ा पैकेट निकला था जिसके अंदर खूब सारा था सॉस।
इनकी नूडल्स की थिकनेस बुलडाक वाली की तरह थी और इसको ना अगेन पहले की बॉईल कर लेना है, उसके बाद ना इसके सॉस को पकाकर हमने इसको इंजॉय करना है। खैर जितने भी रिव्यूज़ इंटरनेट पे देखे थे उसमें यह था कि सॉस में से भयानक सी खुशबू थी और टेस्ट भी इतना कुछ ख़ास नहीं था। तो भाई इसमें बताऊँ, इस सॉस में से वाकई में अजीब सी स्मेल आ रही थी, लेकिन कुक होने के बाद थोड़ा अच्छा लग रहा था, बेटर था। खैर ट्राई तो फिर ये करना ही था। हमने इनको ट्राई किया तो इसका टेस्ट मुझे थोड़ा सा सिमिलर लग रहा था बुलडाक वालों की जिजैंग ब्लैक बीन सॉस वाली नूडल्स के जैसा, क्योंकि इसके अंदर हल्की सी कड़वाहट थी और इस टाइप का था। तो बाकी भी टेस्ट थोड़ा सा बता दिया करो कि होता किस टाइप का है, इतना कोई बुरा टेस्ट इसका नहीं था, क्योंकि इनकी प्राइस भी तो बुलडाक वाली नूडल्स से हाफ है, तो फिर खुद सोच सकते हो कि कितना ही आपको लेवल मिल सकता है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि बिल्कुल आपको बुलडाक वाली नूडल्स उठा दें कम प्राइस के अंदर। तो इनका टेस्ट बुरा नहीं था। अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है बुलडाक वाली नूडल्स की, लेकिन आपके पास पैसे उससे कम है, तो ये ट्राई कर सकते हो। अगर आप नॉर्मल नूडल्स ज़्यादा पसंद है आपको तो इसको ट्राई मत करना, इतनी कोई मज़े की नहीं थी और स्पाइसी भी बहुत ज़्यादा नहीं थी, नॉर्मल स्पाइसी थी, अच्छी लग रही थी टेस्ट में। खैर इनकी शक्ल प्यारी थी और हम लोगों ने इसको काफ़ी इंजॉय किया था। हमें ये नहीं लगा कि नहीं इन नूडल्स को फेंक दो भाई ये तो बुरी हैं, हमें अच्छी लगी थी नूडल्स और मेरे भाइयों को भी अच्छी लगी थी। भी मैं खुद का रिव्यू नहीं देती हूँ, साथ में दूसरों का भी बता देती हूँ कि उनको कैसी लगी थी। बाकी रजब ने को ना हमने नूडल्स नहीं खिलाई थी, यहाँ पे मैं बीज खा रही थी तो रजब भी आ गया था और इसको ये जो छिलके थे इतने पसंद आ रहे थे मज़े से। मैंने यहाँ पे बीज खाए और यहाँ पे रजब जो है मज़े ले लेके छिलके खा रहा था। खैर आज मैंने केक ट्राई किया था जिसकी रेसिपी मैंने नहीं बनाई थी क्योंकि अभी मुझे पता नहीं था कि कैसा बनेगा। खैर केक अच्छा बनेगा बना था, और भी मैं केक ट्राई करूँगी तो फिर रेसिपी भी आप लोगों से शेयर कर लूँगी। शाम में हम लोग गए हुए थे बाहर, तो फिर यहाँ पे हम लोग बेकरी पे रुके और इसका साइन बोर्ड देखो, अभी दूर से तो पता ही नहीं चलेगा। जिन लोगों को पहले से पता है ना कि यहाँ पे बेकरी है, ऐसे अंधेरे में ऐसे हाथ मार मार के ढूंढते रहना तो शायद मिल जाएगा। अभी बोर्ड तो इन लोगों को अपना सही करा लेना चाहिए ताकि दूर से पता तो चले कि हाँ भाई यहाँ पे बेकरी है। खैर भी हम ये ना इस दिन था रोड ना ब्लॉक हो गई थी, ट्राली जो थी वो उसके में से मट्टी वगैरह उलट गई थी। खैर मुझे नहीं पता कि नुकसान ज़्यादा हुआ था या नहीं। खैर फिर हम लोगों को ना इतनी देर के बाद यहाँ से रोल मिले। शायद व्लॉग तक कि आपको लगता होगा कि रोज़ रोल खाती भी मैं इतने अरसे के बाद खाती हूँ ऐसे तरस तरस के। खैर यहाँ पे एक और <laughs> दिन स्टार्ट हो जाता है क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि अभी रमज़ान से पहले वाले व्लॉग जो है ना जल्दी से शेयर कर दूँ ताकि रमज़ान वाले व्लॉग शेयर करूँ। यहाँ पे मैं रेडी हो गई थी और रजब को लगा कि अब तो कहीं जली जाएगी। फिर रजब को मैंने उठा लिया, मैंने कहा इसे थोड़ा सा सहलाते हैं बहलाते हैं और फिर ना इसको इसका फीडर पिला देंगे और फिर इसको सुला के हम लोग चले जाएंगे क्योंकि वाकई में भी हमें कहीं जाना था। भाई हमारा रजब तो हमें बहुत ज़्यादा क्यूट और प्यारा सा लगता है। आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों को हमारा रजब कैसा लगता है। देखो क्यूट मज़े से सो रहा था। तो यहाँ पे भी मैंने इसके साथ थोड़ी सी वीडियो बनाई कि मैंने सोचा भाई इसके साथ भी वीडियो बना लेनी चाहिए, रजब भी क्या याद करेगा कि उसने मेरे साथ वीडियो बनवाई थी।
खैर, आज हमें ना दो जगहों पे जाना था। पहले हमें जाना था कुरान खाने पे, उसके बाद हम लोग जाने वाले थे फुप्पो के घर बेर खाने पर। इससे पहले मेरी नंद को लग गई थी भूख, तो उसने बनाई थी मटर वाली नूडल्स। खैर, मटर वाली नूडल्स तो मुझे भी बहुत पसंद है, तो मैंने भी उसके साथ नूडल्स इंजॉय की थी। वैसे आज के व्लॉग का नाम ना नूडल्स व्लॉग होना चाहिए बजाय Daily Vlog के, क्योंकि इतनी सारी नूडल्स इस व्लॉग में है। खैर, ये हमने एक ही दिन नहीं खाई थी, हमने तो चेंज चेंज करके खाई थी, लेकिन एक ही व्लॉग में आ गई थी। आप लोग बताओ कि आप लोगों को अपनी नूडल्स किस तरीके से खाना पसंद है। खैर, पहले हम लोग एक घर के एक घर गए, उसके बाद वहाँ जहाँ कुरान खानी थी कुरान वगैरह पढ़ा, और उसके बाद हमें जाना था अपनी दूसरी फुप्पो के घर जहाँ पे हम लोग गए। उससे पहले ना हमें भिजवाई थी ये टाफियाँ मामू ने, तो हम लोगों ने इनकी चेकिंग शेकिंग करी। खैर मज़ा आ गया था, मतलब कोई चीज़ कहीं से भी आती है ना तो इतनी खुशी होती है कि चलो उन्होंने मैं याद तो रखा है। इतना मज़ा आ गया था ना, मामू ने टॉफ़ियाँ भेजी थी और मैं तो खुश होकर एक एक का फ्लेवर देख रही थी। अच्छा, अब आप लोग मुझे बताओ कि इसमें से कौन सा फ्लेवर ज़्यादा मज़े का होगा, क्योंकि भाई मेरे हिस्से की तो एक टाफ़ी होनी है, तो आप लोग मुझे बता दो सबसे ज़्यादा जो मज़े वाली टाफ़ी होगी ना वो मैं उठा लूँगी। फाइनली हम लोग आ गए थे फुप्पो के घर, क्योंकि हमें जाना था यहाँ बेर खाने। और देखो इनके घर में रेड रेड कलर के बेर हैं, और फुप्पो को भी प्लांट्स का शौक है, तो मैंने सारे प्लांट्स की चेकिंग चेकिंग की, जिनकी मुझे बीज मिल सकते थे मैंने उनसे मांग लिया, और जिनके वो बाद में देंगी मैंने उनके लिए भी कह दिया कि भाई इनके बीज मेरे घर भिजवा दीजिएगा। और इनके घर तो लाल कलर का गुलाब भी था, इसको मैं बहुत मिस करती हूँ क्योंकि मेरे घर में लाल कलर का गुलाब नहीं है। देखो अभी बच्चों ने भी बेर तोड़े और बेर की जो शाखें थी वो नीचे तक थी, तो बच्चों ने भी इंजॉय किया, हमने भी इंजॉय किया। और ये ना सेब वाले बेर थे, जो ना सेब की तरह के होते हैं, उसके अंदर गुठली भी नहीं होती, और रेड कलर के थे, इतने सॉफ्ट और इतने मज़े के। वैसे बेर जैसे भी हो मुझे तो बेर खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ से हमने बेर खाए और फिर हमने घर वालों के लिए तोड़े, हमें तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया था। किसके घर पे ना इस टाइप की बेर है मुझे ज़रूर बताना। वैसे ये बेर होती है इस टाइप की, मुझे पहले पता नहीं था। यहाँ पे हम लोग छांट रहे थे सुहांजना, इसको ना डालियों से अलग अलग करना होता है, तो वही प्रोसेस चल रहा था और फिर साथ में चल रही थी खूब सारी बातें। तो मैंने यहाँ पे कोई भी योगदान नहीं दिया था, खैर दिया था, मैंने भी थोड़ा सा बनवा लिया था। वापसी पे हम लोग गए थे नानी अम्मा से मिलने, फिर वहाँ पे हमने फातिहा वगैरह दिया और वहाँ से वापस आके हम लोगों ने सोचा कि चलो चल के खाते हैं बर्गर। तो हम लोगों ने बर्गर मंगा लिया था हैदर से, और ये बर्गर बड़ा स्पेशल बर्गर है। ये है जी फानू का बर्गर और ये इतना टेस्टी होता है, मज़े की टिक्की, ऊपर से अंडा, और इसका साइज़ भी इतना प्यारा है और इसे खा के तो मज़ा आ जाता है। और इसकी प्राइस है जी सिर्फ और सिर्फ फोर्टी रुपीज़। सोच भी नहीं सकता बंदा कि इतनी प्राइस, कम प्राइस में आपको इतना मज़े का बर्गर मिल सकता है। हमने मेहंदी ले ली थी और मैंने फातिमा के हाथों पे मैं लगाई थी मेहंदी, मैं ट्राई कर रही थी, लेकिन इसकी नोक इतनी अजीब सी थी, मुझे गुस्सा आ रहा था कि ये कितनी गंदे तरीके से निकल रही है। खैर फिर मैंने मेहंदी लगा तो ली थी और देख लो मेहंदी कैसी लगी। और अब आज साइड पे देख रहा था भैया की शादी वाले मेरे व्लॉग्स, क्योंकि भाई भैया की शादी कोई एनिवर्सरी हो चुकी है, तो उसी याद में हमने वो सारे व्लॉग्स देखे थे। अगर आप लोगों ने ये व्लॉग नहीं देखे तो जाके चेकआउट ज़रूर करना, आप लोग ना डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंजॉय करोगे, क्योंकि इन दिनों में ना हमने भी बहुत इंजॉय किया था और ये वाले सारे ही व्लॉग बहुत ज़्यादा मज़े मज़े के होने वाले हैं। तो जाके इनको ना चेकआउट आप लोगों ने ज़रूर करना है। और इसी के साथ आज होता है हमारा आज का व्लॉग एंड। आप लोगों को व्लॉग कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओके जी, ओके, बाय बाय।